नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CHAUHAN ACADEMY में। जैसा कि आपको पता है कि ये जो मैं भी इंफॉर्मेशन देता हूँ पूरी तैयारी के लिए देता हूँ, प्रिपरेशन के लिए कि प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं और ऑनलाइन प्रिपरेशन हमारे यहाँ कैसे कर सकते हैं। <clears throat> तो आज मैं लेके आया हूँ राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी और इसकी तैयारी हमारे कराते हैं हमारे अमित कुमार सर, जो खुद नेट क्वालिफाई जुलाई दो हज़ार अठारह में किए हैं और उनका सब्जेक्ट रहा है पॉलिटिकल साइंस। बहुत बढ़िया सब टीचर हैं और अच्छी फैकल्टी हैं, तो मुझे लगता है कि आपको बहुत सही तरीके से वो गाइड कर पाएंगे और बहुत अच्छे से आपके लिए मटेरियल बना पाएंगे। इसलिए आप अगर तैयारी करना चाहते हैं तो बिल्कुल पहले ही नंबर याद सेव कर लीजिए, seven eight two seven two eight double two double one. हाँ, ये नंबर आप लोग सेव कर लीजिए, क्योंकि इस नंबर से ही आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी। व्हाट्सअप नंबर है और स्टूडेंट कंट्रोल नंबर है और कस्टमर का सपोर्ट नंबर है आपके लिए CHAUHAN ACADEMY की तरफ से। इस नंबर पे आपको क्या करना है, बस व्हाट्सअप लिखना है और हाई करके बोलना है सर नेट के रिकॉर्डिंग प्रिपरेशन के लिए बात करनी है। आपको कॉल तुरंत आ जाएगा या जब भी को देखा जाए कॉल आ जाएगा, अगर फ़ोन नहीं लगता तो। अब शुरू करते हैं बात काम की। अब जैसा कि आपको पता है, राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी अब एग्ज़ाम देना शुरू की है। किसका? जिसे आप नेट कहते थे, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट। ये मैं उसकी पूरी की पूरी बुलेटिन निकाल लिया हूँ। इसको आपको पता है कि इसकी जो फीस हो गई है अब वो हो गई है जनरल के लिए आठ सौ रुपये, ओ बी सी के लिए चार सौ, एस सी एस टी और P H P W D के लिए जो हमारे फिजिकल हैंडीकैप्ड है उनके लिए फोर हंड्रेड, ट्रांसजेंडर वगैरह ये जो एस सी एस टी उनके दो सौ। तो ये इस प्रकार की चीज़ें हैं। अब जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बता रहा था, टाइमिंग ऑफ एग्ज़ाम्स। तो टाइमिंग ऑफ एग्ज़ाम्स जो रहेंगे आपकी, फर्स्ट शिफ्ट होती है नाइन थर्टी से लेकर के वन पी एम, दूसरी शिफ्ट होती है हमारी टू पी एम से लेकर फाइव पी एम। लेकिन होता क्या है इस पर देखते हैं बात को। सबसे पहले इसका हम देखते हैं एग्जामिनेशन इसका, एक तो दिसंबर और एक होगा जून में, दो बार होते हैं पेपर। तो अभी तो इसने एक बार इस दिसंबर का मेरे पास है, तो मैं उसी का आपको बताने जा रहा हूँ। पूरा अच्छे से समझिएगा इसमें क्या क्या है, पूरी इन्फॉर्मेशन के साथ इसमें बताऊंगा आपको कि कौन कौन से एग्ज़ाम होते हैं। <clears throat> पहली बात ध्यान रखिए, mode of examination the only computer based हो चुका है। इसको बहुत महत्वपूर्ण जानना जरूरी है। कैसे हो चुका है इसको डिसाइड किया गया है। Online examination has been used elsewhere in the this booklets. तो N T A जो कैसे हो गया है, सी बी टी मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो गया है।
The test will consist two paper होंगे इसमें, अच्छे से याद रखिएगा। Both papers will be consist of only objective. Clear हो गया बात को, मतलब अब सब्जेक्टिव नहीं बल्कि कैसे रहेंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पेपर होंगे। And will be attempted with the break of thirty minute between them. और दोनों के बीच में कितने मिनट का, थर्टी मिनट का आपको ब्रेक मिलेगा। क्या होगा उस पर देखते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट अच्छे समझ लो। बहुत सारे लोगों को नहीं पता इसका SYLLABUS कैसे होता है। देखिए, पहला क्वेश्चन पेपर होगा आपका <clears throat> hundred marks का। इसमें जो क्वेश्चन होंगे पचास क्वेश्चन होंगे। क्या पूछेगा इसमें, ये क्वेश्चन होगा इसमें जेनरिक इन नेचर, जैसे इसमें होगा teaching research aptitude of candidate, मतलब एक जो टीचिंग और रिसर्च का एप्टीट्यूड, जैसे आप जे आर एफ के लिए जब सेलेक्ट होते हैं होंगे तो आपके अंदर क्या एप्टीट्यूड इसके लिए। और it will primarily be design to test reasoning ability, मतलब इसमें रीजनिंग पूछेगी, कॉम्प्रहेंशंस पूछेगा, डाइवर्जेंट थिंकिंग कैसे आपकी है, एंड जनरल अवेयरनेस मतलब जी के वगैरह पूछेगा कंटेंट्स का। ये होगा फर्स्ट शिफ्ट में नाइन थर्टी से लेकर के टेन थर्टी, मतलब आपका पेपर होगा सिर्फ कितने घंटे का, एक घंटे पेपर होगा। और सेकेंड शिफ्ट में लोगों को पेपर होगा, जो सेकेंड शिफ्ट जिनको मिलेगी टू से लेकर के थ्री। अभी वैसा मत सोचना कि आपका चार बार पेपर नहीं, पेपर दो ही बार होगा। जैसे एक होता है ना कि दो शिफ्ट में होते लोग पेपर, जैसे आपका फ्रेंड है, आपका फ्रेंड का पहला पेपर होगा कितने बजे, सुबह नाइन थर्टी, ठीक है, से टेन थर्टी। आपका पेपर होगा, फर्स्ट पेपर होगा टू टू से लेकर के थ्री। क्लियर होगा बात को, ओके। दूसरा पेपर होगा, मार्क्स जो होंगे उसके दो सौ नंबर होगा और सौ क्वेश्चन होगा उस पर। इस पर पूछेगा this will be based on the subjective selected by the candidate, all the questions of paper shall be compulsory. ये भी कंपलसरी पूरे पेपर है। इसके लिए भी आपको टाइम कितना मिलेगा, आपको दो घंटे टाइम मिलेगा इसमें। ये टू आवर्स का पेपर होगा, ग्यारह से बारह, बारह से एक। सेकंड शिफ्ट होगी थ्री थर्टी से थ्री थर्टी पे। मुझे लगता है इसमें कोई इसी प्रकार कोई दिक्कत नहीं होगी। अब मैं बताना चाहता हूँ, यहीं पर बताते जाऊँ, हमारे पास पूरी की पूरी प्रिपरेशन इसके लिए है और साथ ही साथ ये सेकंड सब्जेक्ट के लिए जो भी बच्चे या जो भी लोग प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं, जैसे एग्जांपल के लिए पॉलिटिकल साइंस से करना चाह रहे हैं, हिंदी से करना चाह रहे हैं, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से करना चाह रहे हैं, इसे तो मैं खुद पढ़ाता हूँ, ठीक है। साथ ही साथ आप अगर दूसरे सब्जेक्ट्स जैसे लॉ से करना चाह रहे हैं या और भी जितने सब्जेक्ट होते हैं आपके पास, वो सारे सब्जेक्ट्स की तैयारी प्रिपरेशंस के लिए हमारे पास आप पूरा का पूरा स्टडी मटेरियल, वीडियो लेक्चर एवं टेस्ट सीरीज़, बहुत महत्वपूर्ण। हम पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ कराते हैं, कम से कम पच्चीस से टेस्ट तीस टेस्ट सीरीज़ होती हैं आपकी, जिसमें आपके मार्क्स अच्छे होते हैं और आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं, इसलिए आप इसको अवश्य ज्वाइन करें। सेंटर जो होते हैं, ये सेंटर सिटीज़ के बारे में बताता है किस प्रकार के सेंटर्स के पूरा सिटीज़ होंगी और ये सारी चीज़ इंस्ट्रक्शन देता है क्या करना क्या नहीं करना। एलिजिबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट, कौन लोग हैं जो फॉर्म भर सकते हैं NTA के लिए या यूजीसी नेट के लिए, जो जिसे हम पहले कहते थे। याद रखिएगा, सबसे पहले Fifty five percent master degree में होना चाहिए, ठीक है। और जैसे मान लीजिए आपके पास अगर ओ बी सी हैं या non creamy layer S C S T tribes हैं, तब आपके लिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। मतलब जनरल कैटेगरी के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट और उसके अलावा S C S T general जो भी ओ बी सी उसके लिए फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। यहाँ तक क्लियर हो गया। इसमें एक भी और चीज़ है, कोई कैंडिडेट अगर मान लीजिए फाइनल ईयर में है, मान लीजिए वो फर्स्ट ईयर क्रॉस कर चुका है, अब वो सेकेंड ईयर में है, सेकेंड ईयर मतलब एम ए सेकेंड ईयर में है, तो वो भी इस एग्ज़ाम को दे सकता है, ठीक है, और क्वालिफाई एग्जाम्स दे सकता है। क्लियर हो कोई दिक्कत? तो मतलब जब ऐसे कैंडिडेट को will be admitted provisionally and shall be considered eligible for award of J R F eligible for assistant professor only after have have pass. जब ये पास होके जाएगा तब इसको मान लिया जाएगा। क्लियर है बात यहाँ तक? इतना आपको याद रखना है। इसके अलावा इसमें कुछ भी ऐसा इंपॉर्टेंट और ज़्यादा है नहीं कि जो कि आपको मैं बताना चाहूँ। एज लिमिट ये जान लीजिए, J R F J R F के लिए जो बच्चा जाना चाहता है तीस साल मैक्स टू मैक्स, पाँच साल जो है provided the candidate belong O B C के लिए, मतलब पैंतीस साल तक के लिए, और S C S T and other candidates के लिए भी थोड़ा आगे बढ़ा दिया जाता है। तो इतना आपको याद रखना है कि ये कर सकते हैं आप। अब असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए ऐसा कोई एज लिमिट नहीं, असिस्टेंट प्रोफेसर आप कभी बन सकते हैं। अब यह है एग्जाम्पशंस, मतलब एलिजिबिलिटी फॉर असिस्टेंट प्रोफेसर। देखिए जो नेट होता है, सेट या स्लेट होता है, ये मिनिमम को eligibility condition for recruitment and appointment assistant professor, जब यूनिवर्सिटी कॉलेज कहीं जाते हैं तो आप पाते हैं। ये गवर्नमेंट में जो भी you ji सी का रूल है उसी के साथ से होता है आपका। इसके लिए कंपलसरी आपको क्या करना चाहिए, पास होना चाहिए, और सेट जो स्टेट एग्जाम लेते हैं वहाँ भी क्लियर होना चाहिए अगर स्टेट के लिए है। तो ये पूरे के पूरे एक सिस्टम था जिसको मैंने आपको बता दिया। अब बात करेंगे हम इसके SYLLABUS की बात करते हैं, क्योंकि जब तक इसके SYLLABUS नहीं जानेंगे तो हमें मज़ा नहीं आएगा। सबसे बड़ी चीज़ होती है किसी भी एग्जाम के बारे में जानना, तो हमें जानना होता है। हाँ, एक और चीज़ आधार के बारे में, प्रोविज़न ऑफ आधार है, ठीक है। The provision Aadhaar Act regulation under the act have come into effect fourteen September, notification के बाद से ये कर लिया गया था। सो, अब ये है use of number of establishing identity of individuality के लिए ये सब कर मतलब लेके चलना है। लेकिन लेकिन अभी सरकार ने, सुप्रीम कोर्ट ने इसके बारे में ज़रूर कहा था कि कोई ज़रूरी भी नहीं है आपके पास कि मैंडेटरी आप एग्ज़ाम नहीं रोका जा सकता, लेकिन फिर भी आप बना के जाइए, क्यों झमेले में पड़ेंगे। अब इसके सबसे महत्वपूर्ण चीज़ें हैं प्रोसीजर ऑफ एग्ज़ाम्स, तो उसके मैंने सारी चीज़ें बता दी थी आपकी। अब जो इसकी मैं आप लोगों को एक बार बताना चाहता हूँ, इसका टेस्ट कैसे होगा, क्या क्या आएगा।
आपको सभी को ये इस प्रकार से सी बी टी होगी। लॉगिन I D password मिलेगा कंप्यूटर में, वहाँ चार ऑप्शन दिखाई देंगे। ये देखिए, एक रेड बटन, ग्रीन बटन और एक थोड़ा सा दो और बटन है। इस प्रकार से चीज़ें रहेंगी जो कि वहाँ पर लिखा रहेगा कैसे आपको आंसर करना है, कैसे नहीं करना है। ठीक है, ये सारे सिटीज़ हैं जिनको आप ऑप्ट कर सकते हैं भरते भरने के लिए, एग्ज़ाम देने के लिए। लगभग हिंदुस्तान के सारे सिटीज़ बड़े बड़े शामिल हैं इसमें और इनके ये कोड दिए गए हैं। अब कौन कौन से सब्जेक्ट से आप कर सकते हैं, तो ये है सब्जेक्ट नेट के लिए इकोनॉमिक्स, फिर political science, philosophy, psychology, sociology, history, anthropology, commerce, education, social work, defence and strategic strategies, home science, public administration, population studies, एक Hindustani music, management, Maithili, Bengali, Hindi, Kannada, Malayalam, Odia, Punjabi, Sanskrit, Tamil, Telugu, Urdu, Arabic, English and linguistics. In subjects पे आप क्या कर सकते हैं, नेट के सब्जेक्ट सारे ये आपकी लैंग्वेजेस हैं जिन लैंग्वेज पर आप कर सकते हैं। ठीक है, तो ये था हमारे रहे क्या ये नेट सब्जेक्ट, ठीक, NET के लिए। अब ये भी हमारे और भी हैं, Indian culture, labour welfare, personnel management, ये जो भी आते हैं, लॉ है, लाइब्रेरी, बुद्धिस्ट, डांस है, ये सारे आप इसको पढ़ सकते हैं। बहुत सारे और भी सब्जेक्ट हैं ये जो सारे रहे। ठीक है, तो इसके बाद जो पोस्ट ग्रेजुएशन में अगर आपने सब्जेक्ट ले रखे हैं, अच्छे समझिएगा, list of subject at post graduate level and their codes. जैसे आपने पोस्ट ग्रेजुएशन जो सब्जेक्ट ले रखे होंगे तो कोड डालना पड़ेगा, ये सारे कोड आपको याद होने चाहिए जो भी आप अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड डालना चाहते हैं। इसके बाद पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स आपने जो जो किया है उसके को पोस्ट है, कोड है जो कि आपकी नीड पड़ेगी, तो उसको आप डाल सकते हैं। उसके अलावा इसमें जो और इम्पोर्टेंट बात है वो आपको बता दूं, अगर हो तो कुछ, नहीं तो फिर आपको मैं और भी इम्पोर्टेंट खबर उससे भी अच्छी बता सकता हूँ। ये तो सारी चीज़ बता रखा है कैसे आपका एडमिशन होगा और कहाँ पर आपको सही करना है, कहाँ पर सही नहीं करना है, कंप्यूटर बेस कैसे होगा, इसने पूरा समझा रखा है पहले से ही। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट कैसे होगा आपका, आप यहाँ पर ऑनलाइन टेस्ट के लिए देख सकते हैं, एक बार कर सकते हैं, टेस्ट भी कर सकते हैं चाहे तो। सारी की सारी इन्फॉर्मेशन ऐसी इस प्रकार की चीज़ें दिखाई देंगे आपको, अभी आप इसको कर सकेंगे। ठीक है, मुझे अब नहीं लगता कि इसमें किसी प्रकार की कोई आप दिक्कत होने वाली है आपको, क्योंकि इसमें जितनी भी सारी चीज़ें थी मैंने सब कुछ आपको बता दिया है। अब जो मैं बताने वाला हूँ इसके टेस्ट सीरीज़, इसके मटेरियल के बारे में, उसको आप अच्छे से सुनिएगा।
देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है हमारे लिए कि इसके SYLLABUS को जानना। हमने इसके SYLLABUS को देख लिया, लेकिन अभी हमने इसका ओवरऑल SYLLABUS नहीं देखा है। हमने सिर्फ देखा कि एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, एग्ज़ाम कैसे पूछेगा, हमने वो चीज़ों को देखा है। अब हम SYLLABUS दो चीज़ देखेंगे, एक पेपर वन का SYLLABUS तो सबके लिए कॉमन होगा, जो पेपर टू है उसके लिए SYLLABUS अलग है। तो आप जिस सब्जेक्ट से नेट करना चाहते हैं उस सब्जेक्ट के बारे में बात करने के लिए, उसके SYLLABUS के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं seven eight two seven two eight double two double one. इसी से एडमिशन भी ले सकते हैं ऑनलाइन क्लास के लिए। और मैं आपको बता दिया इसकी क्लास की जो ऑनलाइन क्लास का सारा मॉनिटरिंग है वो मिस्टर अमित सर देखेंगे, ठीक है, जो क्या है खुद ही नेट क्वालिफाइड है, ठीक है, और वो बहुत अच्छी तरह से इस चीज़ को मैनेज कर पाएंगे और आपको भी कर पा करा पाएंगे। बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता रहा था कि अगर हमें पता होता है SYLLABUS क्या है और उसके बाद उस पर उसका मटेरियल और इतना दोनों होने के बाद अगर हमें उसकी टेस्ट सीरीज मिल जाती है तो देखो SYLLABUS से हमें पता चलता है कि हमें पढ़ना क्या है, मटेरियल से हम पढ़ लेते हैं, लेकिन खुद को मापने के, वैल्यूएट करने के लिए हमें चाहिए होता है टेस्ट सीरीज। और अगर ये तीनों का कॉम्बिनेशन हो जाता है तो हमारी सफलता ऊपर हो जाती है। तो हर कोई अब दिल्ली आकर कोचिंग तो ले नहीं सकता, लेकिन क्यों ना ऐसा करें कि दिल्ली आप तक पहुंच जाए। हाँ दोस्तों, आज के डेट में ये टेक्नोलॉजी आप तक पहुंचेगी। आपको पूरे के पूरे वीडियो लेक्चर आपको आपके मोबाइल में मिलेंगे। आपको बिल्कुल भी ऐसा फील नहीं होगा कि आप क्लास में नहीं बैठे हैं, आपको लगेगा आप क्लास में क्लास बैठ कर लेक्चर ले रहे हैं। और साथ ही साथ टेस्ट सीरीज वगैरह होंगी और पूरे करंट अफेयर्स के साथ सारे नोट्स प्रोवाइड कराए जाएंगे। इसलिए आप कांटेक्ट करें और मैं आपको कॉन्टैक्ट नंबर बता ही चुका हूँ, एक बार और लिख देता हूँ, seven eight two seven two eight double two double one. सारी स्टडी मटेरियल के लिए, सब कुछ के लिए, और भी किसी प्रकार के एग्जाम की तैयारी की चाहिए होता है तो आप भी तब भी आप इसे फ़ोन कर सकते हैं या व्हाट्सअप कर सकते हैं। मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, व्हाट्सअप करके छोड़ दें, खुद आपको कॉल बैक किया जाएगा। अगर आप व्हाट्सअप नहीं चलाते तो सिर्फ एक मोबाइल में मैसेज कर दें कि सर मुझे इसके बारे में बात करनी है, जो भी आपका कोर्स है, आपको कॉल बैक किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ अलविदा लेता हूँ, फिर मिलूँगा किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। जय हिंद, जय भारत।